Hello friends, welcome to our channel. आज मैं बनाने वाली हूँ आपके सामने आलू लच्छा नमकीन, जिसको बनाने का बहुत ही आसान तरीका और बहुत जल्दी आप इसको कैसे बनाएंगे ये मैं आपको बताने वाली हूँ। चलिए स्टार्ट करते हैं।
इसको बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पर लेते हैं चार मीडियम साइज़ आलू। इसको मैंने छील करके पानी में भिगो कर रख लिया है और आठ से दस करी पत्ते जिसको मैंने कट कर लिया है, व्रत का नमक और हम लेते हैं यहाँ पर काली मिर्च पाउडर। अब हम आलू को कस लेते हैं। आलू को याद रखें पानी में ही कसें और और कस के मोटे वाले हिस्से से कसें इसको, छोटे वाले से भी नहीं कसना है और इसका जो मीडियम साइज़ का होता है उससे भी नहीं, इसके मोटे वाले हिस्से की तरफ से आप इसको कसें। अब हम लच्छे इसके तैयार कर लेते हैं। याद रखिएगा इसको केयरफुली कसें वरना हाथ कट जाता है। देखिए लच्छे को मोटे वाले हिस्से से काटने से ये जलते नहीं हैं। अगर आप बहुत ही बारीक तरीके से इसको कस लेते हैं तो आपके लच्छे जल जाते हैं। देखिए हमने यहाँ पर इनको कस लिया है। अब हम इसको तीन से चार बार पानी से इसको धो लेते हैं और धुलने के बाद इसको इस तरीके से चलने में निकाल लेते हैं।
और चलनी में निकालने के बाद लच्छे को पाँच से दस मिनट तक के लिए चलनी में ऐसा ही रखा रहने दें। इससे जो एक्स्ट्रा पानी होता है वो निकल जाता है। देखिए, पर देखिए हमारा सारा पानी इससे नहीं निकला है, इसलिए हम इसको एक टॉवल में निकाल लेते हैं। इससे जो एक्स्ट्रा सारा पानी होगा, मॉइस्चर होगा, सब इसमें निकल जाएगा। थोड़ी देर टॉवल को ऐसे ही रख लेते हैं पाँच से दस मिनट तक। देखिए अब हमारा ये लच्छे में बहुत ही कम मॉइस्चर है यहाँ पर। और इसको निकालने के लिए देखिए टॉवल को इस तरीके से प्रेस कर लेते हैं, इससे बिल्कुल भी इसमें मॉइस्चर नहीं रहेगा। तब तक हम कढ़ाई गरम कर लेते हैं। देखिए कढ़ाई हमारी गरम हो चुकी है और सबसे पहले इसमें मूंगफली और करी पत्ते को भून लेंगे, फिर हम इसमें आलू फ्राई करेंगे। तो हमने मूंगफलियों को इसमें फ्राई कर लेते हैं। आप इस चलने की सहायता से इस तरीके से मूंगफलियों को भून लेंगे।
देखिए मूँगफली हमारी भुन चुकी है और हम इसमें करी पत्ता इसको भून लेते हैं। और अब हम कस करे हुए आलू को कढ़ाई में डाल लेते हैं और इसको थोड़ा थोड़ा करके ही डालें, एक साथ सारे ना डाल दें आलू को। और आलूओं को डालने के बाद इसको लगातार चलाते रहें। देखिए हमने यहाँ पर सारे आलू को डाल लिया है और इसको चलाते रहते हैं। अगर आप इसको नहीं चलाएंगे तो ये जल भी सकते हैं, तो आपको ये लगातार चलाते रहते हैं और आप इसको तेज़ आंच पर ही सेकें यहाँ पर। बाद में इसका फ्लेम को आप धीमा कर दीजिएगा। अभी पर हम इसको तेज़ आंच पर होने देते हैं जब तक इनका कलर चेंज नहीं होता है। देखिए धीरे धीरे इसका कलर चेंज हो रहा है और ये काफ़ी सिक चुके हैं यहाँ पर। अब हम इनको एक टिश्यू पेपर लगा करके प्लेट में निकाल लेते हैं। और देखिए कितने क्रिस्पी ये बने हैं, आप इसकी आवाज़ से ही यहाँ पर अंदाज़ा लगा सकते हैं। देखिए, और अब हम इसमें मूंगफली ऐड कर लेते हैं, नमक, काली मिर्च पाउडर और जो हमने फ्राई करे थे करी पत्ते, इनको डाल लेते हैं। अब हम इनको प्रॉपरली मिक्स कर लेते हैं और सर्विंग बाउल में इसको निकाल लेते हैं। देखिए कितनी जल्दी हमने इसको तैयार कर लिया। आप भी अपने घर पर इसको ज़रूर ट्राई करें और हमको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं भी आपको वीडियो कैसी लगी।